नमस्तार दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं bullish engulfing candlestick pattern की आज के section में हम समझेंगे कि bullish engulfing pattern होता क्या है हम इसे identify कैसे कर सकते हैं और इसके बेशने हम trade कैसे ले सकते हैं इसलिए शुरू करते हैं आज का section पहले समझते हैं कि bullish engulfing candlestick pattern है क्या जैसे कि हमें राम से ही पता चलता है कि बुलिश अंगल्फिंग यहां पे बुलिश चैंडल बनेगी और जो प्रीविएस रेड़ केंडल को फुली अंगल्फ कर देगी और यह एक यह प्रीविएस पैटरन का पॉटेंशिल रिवर्टर शो करेगा तो इसलिए इसका नाम है अब देखते हैं कि इसे इडेंटिफाइ कैसे करते हैं तो चलिए अब चार्ट पर देखते हैं कि यहां जहां हमने स्क्रिप्ट और प्राइस मुमेंट केंडिक पैटर में प्लॉट की है यहां पे आप दे अब्जर्व करेंगे तो थोड़ा साइज इसका इंक्रीस कर देत यहां पे अब्जर्व करेंगे कि 28 स्जनु wedge कर दिंद नीं जिसका वोपनिंग प्राइस प्रिवेस कैंडल के उपनिंग प्राइस से उपर था और डॉलिश कैंडल को फुली एंन गल्फ कर लिया जिससे हमें पता जबता है कि एक bullish engulfing candlestick pattern है और अब ये show कर रहा है कि potentially trend reversal हो सकता है यहाँ पे आप trade कैसे लेंगे जहाँ previous trend जाओ कि downward trend था यहाँ से bullish trend start होने की signals मिल गए हैं हमें तो हम यहां से bullish buyer ले सकते हैं bullish trade ले सकते हैं कुछ लोग ज्यादा conservative होते हैं वो फिल भी confirmation का wait करते हैं तो आप एक और trading day तक wait कर सकते हैं यहाँ आप देखेंगे कि एक इवन तो red candle बनी है और उसका close interest देखे close से ऊपर है यहां तो basically इससे पता चलता है कि अप trend यहां से start हो गया है यहां confirmation given मिल गया है तो अगर इस signal को check करके आपने अगर bullish trend लिया होता और bullish trade लिया होता तो यहां पर आप देखते कि आप state rank of India में enter करते 282 के price तो जो कि within 5 working days आपका 5 trading days आपका price यह 400 प्लस चला गया तो यह तो था हमारा bullish engulfing candlestick pattern और इसके trade लेना है इसके अलावा भी आप देखेंगे कि काफी सारे other candles बने हुए हैं जो की bullish pattern नहीं जो की engulfing pattern नहीं दिखता तो इसके तो candlestick pattern के और candlestick card के काफी इस ताइप के पैटर्न होते हैं जैसे morning star, evening star, harami and handle, bullish handle, bearish handle different different type के pattern होते हैं जो different different point of time पे बनते रहते हैं और different different type के sequence समें प्रोवाइड जरते हैं तो आज के topic में हमने only cover करना bullish engulfing candlestick pattern जो जब भी आप observe करें वहां से आप bullish trade, bullish trade easily raise सकते हैं और आप definitely, definitely तो certainty के साथ तो कुछ भी नहीं का जाता है तो market में but in most of the cases आप profit कमाएंगे जब वहां से आप bullish trade लेंगे तो ठीक है जी